तो फ्रेंड्स चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मेरे पास बैटरी है स्कॉर्पियो का। आप लोग देख रहे हैं बैटरी स्कॉर्पियो का हमने एक वीडियो बनाकर डाले थे यूट्यूब पे, जो बाइक बैटरी को किस तरह से रिपेयर करना है। जैसे कि बैटरी का भी 2 एयर हो गया, अब कभी कभी सेल्फ लेता है फिर छोड़ देता है, बैटरी अचानक से डाउन हो जाता है, उस टाइम आप बैटरी को रिपेयर कर सकते हैं। कहते कि भाई स्कॉर्पियो बैटरी को हम किस तरह से रिपेयर करें, बाइक का तो रिपेयर कर दिया अच्छा खासा चल रहा है, लेकिन फोर व्हीलर का बैटरी को किस तरह से रिपेयर करना है। तो अभी मेरे पास एक फोर व्हीलर का बैटरी लेकर के आया, एक क्लाइंट लेकर आया और बोला कि इस बैटरी को मुझे रिपेयर कर दीजिए। तो कि हम मैकेनिक के पास गए तो बोला कि ये स्कॉर्पियो का बैटरी का आपका खराब हो गया। तो हमने सोचा क्यों ना इस पर भी एक वीडियो बना लेते, इसको रिपेयर कर देते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए इस बैटरी का 5 ईयर हो गया है, फिर भी हम इस पर रिपेयर कर रहे हैं। रिपेयर कर देंगे तो फिर से बैटरी काम कर जाए, क्योंकि कभी कभी ये फोर व्हीलर का सेल्फ ले लेता है, कभी कभी बैटरी डाउन हो जाता है तो सेल्फ नहीं लेता है, ठीक है, स्टार्ट नहीं होता है तो उसको धक्का देना पड़ता है। चलिए हम इस बैटरी को रिपेयर कर रहे हैं। इसके लिए यहाँ पे इसके अंदर जो भी पानी है, नॉर्मल पानी देंगे, इस टोटल पानी को हम बाहर निकाल लेंगे। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। यहाँ पर देख रहे हैं हम इसको 3 ठो कवर इधर है, 3 ठो कवर इस तरफ है। अब 3 ठो कवर को खोल करके बाहर निकाल इस ठिप्पी को, इसके अंदर जो भी पानी है पानी को हम बाहर निकाल लेते हैं। चलिए यहाँ पे इसके अंदर जो भी पानी है पानी को हम यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं। इसके अंदर नॉर्मल पानी दिया गया है, अब हम इसके अंदर डालेंगे एसिड। इसके अंदर देखिए जो भी पानी है टोटल पानी को हम यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं। बैटरी के अंदर जो भी पानी था नॉर्मल पानी यूज किया गया था, टोटल पानी को हम बाहर निकाल लिया। अब इस तरफ से भी हम इस कवर को रिपेयर करने में वही आपको 100-150 रुपया लगेगा। अगर आप नया बैटरी लेने के लिए जाइएगा तो आपको समथिंग 7 से 8 हज़ार रुपया पड़ जाएगा, लेकिन यहाँ पे रिपेयर कर देंगे तो बहुत ही अच्छा खासा चल जाएगा। इस तरफ से हम यहाँ से टोटल पानी को बाहर निकाल लेते हैं। ये सोडा समथिंग आपको 10 रुपया का सोडा ले लेना है। देखिए सोडा डालने से बैटरी के अंदर होता क्या था, आपको मैं इसका आपको लाइव प्रूफ देखिए यहाँ पे थोड़ा सोडा डालते हैं, देखिए यहाँ पे क्या हो गया, बबल पैदा हो रहा है। यानी कि इसके बैटरी के अंदर भी डालेंगे तो इसी तरह से फुनफुनाहट का पैदा बबल पैदा होगा छोटा छोटा। और इस बैटरी के अंदर जो प्लेट लगा है उस पर जो भी कचरा होगा जम गया, टोटल कचरा को साइड कर देगा और नीचे वाले परत में बैठ जाएगा। फिर से बैटरी नया जैसा काम करने लगा। सोडा मेन इसीलिए दिया जाता है ताकि इसके अंदर जो फुनफुनाहट पैदा होगा, इसके अंदर जो प्लेट लगा प्लेट को अच्छा से क्लीन कर दे, यानी सोडा जो है फूलने के लिए काम आता है। चलिए हम थोड़ा थोड़ा करके सोडा आपको डाले, खाने वाला सोडा है, बैटरी के अंदर यहाँ पर डाल ले, थोड़ा थोड़ा करके डालना है और आई थोड़ा करके आपको सोडा डालना है इसके अंदर।
वाह यार मज़ा आ गया। देखिए किस तरह से फुनफुनाहट पैदा हो रहा है। सभी बैटरी के हॉल में आपको थोड़ा थोड़ा करके सोडा डाल देना है। जब बैटरी के अंदर पानी रहेगा उस टाइम आपको सोडा का बिल्कुल यूज नहीं करना है। पानी बाहर निकालने के बाद ही सोडा का आप यूज कीजिएगा। और आप कुछ देर हम वेट कर लेते हैं यहाँ पे 5 से 10 मिनट तक, इसका फुनफुनाहट जो है वो कम हो जाएगा। फुनफुनाहट जो है बिल्कुल कम हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर नॉर्मल बैटरी का पानी का बिल्कुल यूज नहीं करना है। मिल जाएगा, आप किसी भी वर्कशॉप पे भी मिल जाएगा, 1250 एसिड बोलिएगा तो। चलिए इसको हम ओपन कर लेते हैं और थोड़ा थोड़ा करके बैटरी के अंदर डाल देते हैं, पानी बिल्कुल नहीं डालना है, ये एसिड ही डालना है। चलिए हम इसको थोड़ा थोड़ा करके टिप्पी लगा देते हैं। यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके डालना है, ज़्यादातर नहीं डालना है। थोड़ा थोड़ा करके सोडा 1250 एसिड को हम यहाँ पे डाल देते हैं। देखिए थोड़ा डाल दिया, फिर आपको इस वाले हॉल में डालना है। इसी तरह से आपको थोड़ा थोड़ा करके आपको एसिड को डाल देना है। सभी हॉल में हमने थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल दिए। डाल दीजिएगा तो जो भी सोडा डाले हम वो बाहर निकल जाएगा, तो कम कम करके डालना है।
तो फ्रेंड्स मुझे पता है कि आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ वीडियो देखते हैं। तो अभी ये रेड वाले बटन पर दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए।
देखिए इस बैटरी के अंदर हमने सोडा और 1250 यानी कि पानी डाल करके इसका काम जो कंप्लीट, देखिए आप थोड़ा ऊपर दिखाओ, देखिए टोटल हॉल को हमने भर दिए। 4 हर्न इस बैटरी को अब चार्ज में लगा दिए, इस ठेपी को टाइट नहीं करना है। चलिए हम इस बैटरी को चार्ज कर लेते हैं चार्जिंग पे। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे चार्जिंग में इस बैटरी को हमने प्रॉपर फिट कर दिया। बैटरी जो है चार्ज हो रहा है, यहाँ पे प्लस को प्लस में दिया, माइनस को माइनस में दिया। 4 से 5 घंटा इस बैटरी को चार्ज होने के बाद आधा घंटा छोड़ देंगे।
देखिए बैटरी को फुल चार्ज होने के बाद टोटल ठेपी को टाइट कर लेना है। उसके बाद फ्रेश पानी से बैटरी को अच्छा से वॉश कर लेना है। उसके बाद ही आप बैटरी को अपने फोर व्हीलर में फिट कीजिएगा। आपका फोर व्हीलर से प्रॉपर सेल्फ से स्टार्ट हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा।